खेलो अज अम करते हैं रेखिक समिकरन में ऐसी समिकरन है जो रेखिक रूप में नहीं है लेकिन उनको रेखिक रूप में चेंज किया जा सकता है इस तरह की इंपोंट अन्हें एग्जाम में आ भी सकते हैं इसमें method का name नहीं लिखा हो था, सीधा ही लिखा होता है कि रेखिक रूप में बदल कर हल कीजिए, अगर ये भी ना लिखा हो तो कुछ एक समिकरने ऐसी होती है कि जिनको रेखिक रूप में ना भी बदले तो भी वो हल हो जाती है, अगर उस टाइप से करना है तो वो भी बत क्लियर, अब देखो कैसे करते हैं इसको, अब इसमें देखो क्या है, जो रेखिक समिकरना होती है ना हो ऐसे होती है, ax प्लस by बराबर c, मतलब x की गात एक होनी चाहिए, y की गात एक होनी चाहिए, और ये दोनों उपर होने चाहिए, और बराबर में क्या होना चाहिए, न तांक अब इसमें X और Y दोनों नीचे आ रहे हैं और दोनों में सेम पोजिशन में आ रहे हैं तो हम इसको रेकिक में चेंज कर सकते हैं तो सोल्यूशन में मैं क्या करता हूँ सिधा ही मैं यहां लिख देता हूँ माना 1 बटे X बराबर A 1 बटे Y बराबर B तो यह जो 1 बटे X है ना तो इसकी जगा तो रख दिया A और 1 बटे Y है इसकी जगा रख दिया B 3 नीचे है तो नीचे ही आएगा 2 नीचे है तो नीचे ही आएगा कई शूडेंट सिधा लिख देते हैं 2 A वैसे नहीं करना ठीक है और बराबर में है 2 अब इसको लगुतम लेके हल कर देते हैं क्योंकि बिन संख्या है यह आगी 3 और 2 का लगुतम हो गया 6 तो यह आजेगा 6 को 2 से भाग दिया 3 3 को A से गुना किया 3 A और यह आजेगा 2 B बराबर 2 तो क्या बनेगा 3 A प्लस 2 B बराबर 12 यह समिकरन नंबर आगी 1 तथा दूसरी को चेंज करेंगे तो 1 बटा X होता है A तो A बटा 3 प्लस B बटा 2 बराबर 13 बटे 6 लगुतम लेके हल करते हैं तो 3 और 2 का लगुतम हो गया 6 6 को 3 से भाग दिया 2 2 को उपर गुना किया तो आजेगा 2 A प्लस 3 B बराबर 13 बटे 6 6 से 6 कट गया 2 A प्लस 3 B बराबर 13 यह दूसरी समिकरन नंगी ठीक है अब हमने दोनों समिकरनों को हल करने हल करने के लिए हम क्या करेंगे A और B में से किसी एक के गुनांकों को बराबर कर देंगे ठीक है तो मैं B के गुनांक बराबर करता हूँ देखो क्या है समिकरन 1 होना इस वाली संक्या मतलब 3 से गुना करेंगे समिकरन 1 गुना 3 समिकरन 2 समिकरन 2 को 1 वाले B के गुनांक से गुना करेंगे जो है 2 तो इसको 2 से गुना कर दिया जब गुनाक बराबर होंगे नَ तो इससे पहले भी प्लस का चीन ہے इससे पहले भी प्लस का जब चीने समान होते हैं तो हम समिकर्णों को करते हैं अब इसको हमने गुना किया 3 से तो यह आज़ा गदा 9A प्लस 6B 12 को 3 से किया तो याख गदा 36 इसको 2 से गुना किया तो आज़ेगा 4 प्लस 6B और इसको 2 से गुना किया तो यह आज़ेगा 26 नीचे वाली लाइन के साइन चेंज कर देंगे 6B से 6B कट गया 9A-4 तो आज़ेगा 5 यह बराबर 10 तो A बराबर आज़ेगा 10 बटे 5 A का मान आगया 2 ठिक है? अब A का मान एक में रख दो या 2 में कहीं भी रख दो तो मैं समिकरन 1 में रखता हूँ समिकरन 1 से A का मान रखा 2 तो यहादेगा 3 और ब्रेकेट में रख दिया 2 प्लस 2B बराबर 12 तो 2B बराबर 12 3 को 2 से गुना किया 6 6 उदर जाके हो गया minus 2B बराबर 6 तो B का मान निकालना है तो ये बटे में चलाजेगा 6 बटे 2 तो B बराबर आजेगा 3 ठीक है ये हल हो गया लेकिन ये complete answer नहीं आया A और B तो हमने माने थे हमने मान निकालना है X और Y का ठीक है अब हमने माना था 1 बटे X बराबर A A का मान रख देते है A का मान हमारे पास निकला है 2 हमने X निकालना तो X इधर आ गया 2 इधर आ गया या ऐसे लिख देता हूँ दोनों और व्यूत करम लेने पर 1 बटे X का व्यूत करम होगा X 2 का व्यूत करम होगा 1 बटे 2 ठीक है अब इसके बाद Y का मान निकालना है तता 1 बटे Y बराबर माना था B और B का मान है 3 व्यूत करम लेंगे तो 3 का व्यूत करम होगा 1 बटे 3 अब next में देखो क्या है अब X के जगा अंडरूट X आ गया तो हम A को क्या मान लेंगे 1 बटे अंडरूट X ठीक है तो solution के अंदर देखो क्या है माना 1 बटे अंडरूट X बराबर A 1 बटे अंडरूट Y बराबर B तो अब 2 उपर है तो उपर ही रेगा पिछले question में अपोन में था बटे में 1 बटे अंडरूट X की जगा रग दिया A अब 2 बटाई मतली दे ना 2 A रेखिक में change हो गया 3 B बराबर 2 यह समिकरन 1 होगी यह होज़ेगा 4 A माइनस 9 B बराबर माइनस 1 यह समिकरन 2 B अब हमने गुनांकों को बराबर करना है गुनांकों को बराबर देखो कैसे करेंगे अगर पहली समिकरन को 9 से गुना कर दे दूसरी समिकरन को 3 से तो गुनांक बराबर होजेगे मैं क्या करूंगा पहली कोई 3 से कर देता हूँ तो 9 और 9 दोनों बराबर होगे तो मैं लिख रहा हूँ समिकरन 1 गुना 3 गुनांग बराबर करनें कैसे भी कर लो समीकरन दो गुना अब इसको एक से करेंगे क्योंकि नोई रखने अब दोणों के चीन है वीपरीध हैं तो हम समीकरनों को करेंगे प्लस तो क्या होगा 3 से गुना करेंगे तो आजेगा 6A प्लस 9B बराबर 6 एक से गुना करेंगे तो आज़ेगा 4 माइनस 9 बराबर माइनस 1 ये कट गया अब आज़ेगा 10 A बराबर 5 A बराबर 5 बटे 10 और A बराबर 1 बटे 2 ठीक है अब A का मान A का मान में रखता हूं समीकरन 1 में तो आज़ेगा 2 इसको ब्रेकिट में रखा 1 बटे 2 प्लस 3 B बराबर 2 अब ये 2 से 2 कट रहे हैं ठीक है कई स्टूडेंट क्या करते हैं अगली लाइन में लिख देते हैं 3 B बराबर 2 और B बराबर 2 बटे 3 जो गल्त है इसको नहीं करना ये मुस्लिम मिस्टेक्स होती है 2 से 2 कट गया तो यहां रहे जगा 1 3 B बराबर 2 माइनस 1 तो 3 B बराबर 1 B बराबर 1 बटे 3 ठीक है पर हमने तो X और Y निकालने है अब X और Y के लिए क्या होगा अब 1 बटे अंडरूड X बराबर A A का मान डग देते हैं 1 बटे अंडरूड X बराबर 1 बटे 2 व्यूतकरम लेंगे तो क्या आएगा अंडरूड X बराबर 2 इसका व्यूतकरम मतलब उल्टा होगया 1 बटे 2 का व्यूतकरम 2 होगया हमने निकालने हैं X तो वर्ग कर देते हैं दोनों और वर्ग करने पर अंडरूट एक्स का वर्ग हो गया एक्स दो का वर्ग और एक्स ब्राबर हो जेगा चार ठीक है? तथा एक वटे अंडरूट वाई ब्राबर बी एक वटे अंडरूट वाई ब्राबर एक वटे तीन व्यूत करम लेंगे तो अंडरूड वाई बराबर तीन, वर कर देंगे तो वाई बराबर नो क्लियर नेक्ट पार्ट में देखो क्या है, एक्स तो बटे में है, वाई बिल्कुल सही पोजिशन पर पड़ है, इस बार हम सिरफ एक्स को मानेंगे, तो मैं लिखता हूँ माना एक वटे एक्स बराबर एक, तो क्या होगा चारे प्लस तीन वाई बराबर जोगा समिकरन एक, तीने माइनस चारवाई बराबर तेस, समिकरन दो गुनाग बराबर करने y के गुणा को ब्राबर करता हूँ इस समिकरन को 4 से गुणा करते हैं दूसरी वली समिकरन को 3 से तो क्या होगा समिकरन 1 गुणा 4 समिकरन 2 गुणा 3 विप्त्री चीन है के तो इन दोनों को करते हूँ प्लस ठीक है अब 4 से गुना करेंगे तो क्या आएगा 16A प्लस 12Y बराबर 56 3 से गुना करेंगे तो आज़ेगा 9A माइनस 12Y बराबर 59 यह दोनों कट गे 16 प्लस 9 यह आज़ेगा 25A बराबर 125 A बराबर 125 बटे 25 A का मान आगया 5 ठीक है अब 1 का मान 5 हम सम्मिकरन 1 में रख देते हैं सम्मिकरन 1 से 4 A की जगा रख देता हूँ 5 प्लस 3Y बराबर 14 3Y बराबर 14 माइनस 20 Y बराबर 14 माइनस 20 होता है माइनस 6 और यह जो गुना में है तो यह बटे में आगया तो Y का मान आगया माइनस का 2 ठीक है y तो आगया x निकालना है अब 1 बटे x बराबर a 1 बटे x बराबर 5 व्यूत करम लेंगे तो x बराबर आजेगा 1 बटे 5 clear next part में देखो अब क्या है 5 बटे x-1 इस बार नीचे x-1 है दोनों के नीचे x-1 है और दोनों के नीचे y-2 है तो इस बार जो हम मानेंगे न सोल्यूशन में मान एक बटा x-1 बराबर a एक बटा y-2 बराबर b तो क्या आदेगा 5 a प्लस b बराबर 2 6 a माइनस 3 b बराबर 1 इसको समिकरन 1 लिख देते हैं इसको समिकरन 2 लिख देते हैं अब गुनाग बराबर करने हैं यह 3 है ना तो इसको 3 से गुना कर देते हैं और इसको 1 से विपरिची नेगे तो हम दोनों को जोड देंगे ठीक है तो समिकरन 1 गुना 3 समिकरन 2 गुना 1 और दोनों को जोड दिया तो पहले को 3 से गुना किया तो आज़ेगा 15a प्लस 3b बराबर 6 इसको 1 से गुना किया तो आज़ेगा 6a माइनस 3b बराबर 1 3b से 3b कट गया 15 और 6 21a बराबर 7 a बराबर 7 बटे 21 a बराबर 1 बटे 3 ठीक है अब a का मान हम रखेंगे समिकरन 1 में रख दो या समिकरन 2 में 2 में रखते हैं तो 6 और 3 कट जाता है या लगुतम लेना बढ़ेगा ठीक है फिर भी मैं समिकरन 1 में रखता हूं लगुतम ही लेंगे समिकरन 1 से 5 a का मान है 1 बटे 3 प्लस b बराबर 2 3 लगुतम आ गया तो आजएगा 5 प्लस 3 b बराबर 2 5 प्लस 3 b बराबर 3 को 2 से गुना किया तो या आजएगा 6 3 b बराबर 6 माइनस 5 3 b बराबर 1 b बराबर 1 बटे 3 ठीक है a का मान भी 1 बटे 3 b का मान भी 1 बटे 3 हमने निकालना है x और y अब 1 बटे x माइनस 1 बराबर 1 बटे 3 व्यूतकरम ले लेंगे तो आजएगा x-1 बराबर 3 एक उदर जाके जुड़ जएगा 3 प्लस एक हो जएगा 4 तथा 1 बटे y-2 बराबर b और b की जगा रख देते हैं 1 बटे 3 व्यूत्करम ले ले लेते हैं तो आज़ेगा y-2 बराबर 3 2 उदर जाके प्लस में हो जएगा 3 प्लस 2 यह होजएगा 5 अब हम a के गुना बराबर करेंगे b के भी कर सकते हैं लेकिन इसमें बड़ी संक्या से गुना करना मड़ेगा इसलिए a के बराबर कर रहे हैं तो समिकरन 3 है ना उसको इस वाली संक्या से मतलब 7 से गुना करेंगे समिकरन 4 है इसको उपर वाली संक्यासे मतलब 2 से गुना करेंगे तो दोनों से पहले विपरित साइन हो गया तो हम प्लस करेंगे समी करनों को 7 से गुना किया तो आज़ेगा माइनस 14 A प्लस 49 B बराबर 35 2 से गुना करेंगे तो आज़ेगा 14 A प्लस 16 B बराबर 30 ये दोनों कट गे तो आज़ेगा 65 B बराबर 65 जब 65 से बाग दे लेगे तो B का मान आज़ेगा 1 इस B का मान समीकरन 3 में रखते हैं समीकरन 3 से तो आज़ेगा माइनस 2 A प्लस 7 गुना 1 बराबर 5 तो माइनस 2 A बराबर 5 माइनस 7 माइनस 2 A बराबर माइनस 2 माइनस से माइनस कट गया A बराबर 2 बटे 2 तो A बराबर आ गया 1 ठीक है बट हमें तो X Y निकालने हैं तो X Y निकालने का तरीका बताया हुए अब 1 बटे X बराबर होता है A और A का मान हमने निकाला है 1 व्यूतकरम लेंगे तो इसका व्यूतकरम X और 1 का व्यूतकरम 1 तथा 1 बटे Y बराबर B 1 बटे Y बराबर 1 व्यूतकरम लेंगे तो Y बराबर आजेगा 1 ठीक है? अब ये तो रैखिक में चेंज करके अगर ऐसे आजे ना कि रैखिक सम्मी करनों में बदल के करने है अगर सीधा आजे ना तो ये question direct भी हो सकते है तो इसका second method देखो अगर direct करना है तो 7X माइनस 2Y बटे में XY बराबर क्या है? 5 तो आजेगा 7X माइनस 2Y बराबर 5XY ये सम्मी करन 1 होगी ऐसे जब दूसरी सम्मी करन निकालेंगे तो क्या आजेगा? तथा 8X प्लस 7Y बराबर 15XY तो मैं क्या करूँगा? सम्मी करन 1 है ना उसको तो करूँगा 7 से सम्मी करन 2 है इसको करेंगे 2 से और दोनों को प्लस भी करूँगा क्योंकि विपरीचिने के हैं साथ से करेंगे तो क्या आजेगा? 49X माइनस 14Y 35XY 2 से करेंगे तो आजेगा 16X प्लस 14Y 30XY प्लस करते हैं तो ये दोनों कट गए 65X इक्वल टू 65XY X से X कट गया तो 65 उपोन 65 इक्वल टू Y तो Y इक्वल टू आ गया 1 मान कहीं भी रखतो समिकरन एक में रख देता हूँ तो 7X माइनस 2,1 5X,1 X वाले एक साइड में कर लेते हैं तो 5X लेफ्ट में आ गया 2 राइट में चला गया तो 2X इक्वल टू तो X इक्वल टू आ देगा 1 ये तो है डारेक्ट मैथड अगर इस टाइप का कुश्चन आजे तो डारेक्ट भी कर सकते हैं लेकिन अगर ऐसे आजे ना रेखिक सम्मिकरनों के युगमू में बदल करके करने हैं तो तो यैसे ही करने हैं अगर सीधा आजे हल कीजिए तो किसी से भी कर दो कोई प्रोब्लम नहीं है अब नेक्ट पार्ट में देखो ये पिछले जैसा ही है पहले XY बटे में था अब यहां है तो सोलूशन करने के लिए देखो क्या है 6X प्लस 3Y इक्वल टू 6XY इस XY को बटे में ले आते हैं तो आजेगा 6X प्लस 3Y अपोन XY इस XY को उठा के यहां ले आए तो बराबर में आगया 6 दोनों के नीचे अलग-लग कर लेते हैं 6X प्लस 6 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 6 इक्स प्लस 4Y बराबर में 5XY तो आजेगा 2X प्लस 4Y बटे में XY बराबर 5 दोनों के नीचे अलग-लग कर लेते हैं 2X प्लस 4Y बटे XY बराबर 5 X से X कट गया Y से Y कट गया ठीक है तो क्या होगा इसको X वाले को पहले लिखते हैं पहले जैसे 4 बटे X प्लस 2 बटे Y बराबर 5 समी करन 2 अब देखो क्या करते हैं सेम प्रोसीजर अब 1 बटे X बराबर A 1 बटे Y बराबर B तो क्या आएगा 3A प्लस 6B बराबर 6 यह पूरी लाइन ना 3 से भाग जा रहा है इसमें ठीक है तो मैं क्या करता हूँ दोनों और 3 से भाग देने पर नहीं भी 2 के तो भी लास्ट में सेमी अंसर आएगा यहां देखा A प्लस 2B बराबर 2 समीकरन 3 इसको लिखेंगे 4A प्लस 2B बराबर 5 समीकरन 4 अब इन दोनों के गुनाग बराबर है दोनों से पहले प्लस का चीन है तो सीधा ही माइनस कर देते हैं समीकरन 3 माइनस समीकरन 4 तो क्या आएगा A प्लस 2B बराबर 2 चारे प्लस दो भी बराबर पांच तो आज़ेगा माइनस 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 ये कट गया ए माइनस चारे तो आज़ेगा माइनस का तीन है दो माइनस पांच ये आज़ेगा माइनस का तीन माइनस है माइनस कट गया ये तीन बटे में जाएगा तो A का मान आ गया 1 अब A का मान मैं समी करन 3 में रखता हूँ समी करन 3 से तो अधिका 1 प्लस 2B बराबर 2 तो 2B बराबर 2 माइनस 1 तो 2B बराबर 1 तो B बराबर 1 बटे 2 ठीक है? A और B दोनों आ गए अब हम निकालते हैं X और Y अब 1 बटे X बराबर A 1 बटे X बराबर 1 व्यूत करम लेंगे तो X का मान आ गया 1 तथा 1 बटे Y बराबर B 1 बटे Y बराबर 1 बटे 2 व्यूत करम लेंगे तो Y का मान आ जेगा 2 क्लियर? अब नोट कर लो अब देखो next में इसमें पहले दोनों समिकरनों को लिख देता हूं 1 बटे X माइनस Y बराबर B तो क्या बनेगा? 10A प्लस 2B बराबर 4 ये पूरी लाइन 2 से वाग जा रही है तो 2 से वाग दे देते हैं तो क्या आएगा? 5A प्लस B बराबर 2 समिकरन 3 और एक समिकरन मनेगी? 15A माइनस 5B बराबर माइनस 2 समिकरन 4 अब क्या करेंगे? इसको 5 बनाने हैं तो मैं क्या करूँगा? समिकरन 3 गुना 5 समिकरन 4 गुना 1 और दोनों को कर देंगे? प्लस ठीक है? अब इसको 5 से गुना करेंगे तो क्या आएगा? 25A इसको 5 से गुना करेंगे तो आजएगा प्लस 5B बराबर 10 इसको एक से गुना करेंगे तो आज़ेगा 15A माइनस 5B बराबर माइनस 2 यह दोनों कटगें 25 और 15 यह आज़ेगा 40A बराबर 8 तो A बराबर 8 वटे 40 तो A बराबर आज़ेगा 8 और 40 कटजेंगे तो आज़ेगा 1 वटे 5 अब A का मान समिकरन 3 में रखते हैं तो समिकरन 3 से 5 एक बराबर 5 प्लस B बराबर 2 5 से 5 कट गया मैंने यह भी बताया था यह वाला A कैना इसको छोड़ना नहीं है यह साथ में आएगा काटने के बाद तो B बराबर आज़ेगा 2 माइनस 1 तो B का मान आगया 1 ठीक है अब हमने तो निकालने हैं X Y अब क्या होगा हमने माना था 1 वटे X प्लस Y बराबर A तो मतलब 1 वटे X प्लस Y बराबर 1 वटे 5 तो X प्लस Y बराबर क्या आज़ेगा 5 यह समिकरन 5 आगे और क्या है इसके अंदर B तथा 1 वटे X माइनस Y बराबर B 1 वटे X माइनस Y बराबर 1 X माइनस Y बराबर 1 समिकरन 6 अब 5 और 6 है ना अब इन दोनों को हल करेंगे क्योंकि X Y निकालने हैं तो मैं क्या करूंगा समिकरन 5 प्लस समिकरन 6 दोनों को प्लस कर दिया x प्लस y ब्राबर 5 x माइनस y ब्राबर 1 ये दोनों कट गे तो 2x ब्राबर क्या आजेगा 6 अब 2 से भाग दे दिया तो क्या आजेगा x ब्राबर 6 वटे 2 x ब्राबर 3 ठीक है अब इस x का मानना मैं समिकरन 5 में रखूँगा समिकरन 5 से 3 प्लस y ब्राबर 5 तो y ब्राबर आजेगा 5 माइनस 3 y ब्राबर 2 अब next में देखो क्या है अब दोनों के बटे में 3x प्लस y आ रहा है दोनों के बटे में 3x माइनस y आ रहा है तो मैं मानता हूं मानना 1 बटे 3x प्लस y इसको तो मान लेते हैं A, 1 बटे 3X माइनस Y, यह माल लेते हैं B तो क्या आजएगा A प्लस B बराबर 3 बटे 4, इस 4 को यहां गुना कर देते हैं, तो आजएगा 4A प्लस 4B बराबर 3 समिकरन 1 1 बटे 3X प्लस Y, यहां माल लेते हैं A तो आजएगा A बटे 2 माइनस, इसकी जगाँ माल लेते हैं B, तो B बटे 2 माइनस 1 बटे 8 दो लगुतम ले लेते हैं A माइनस B माइनस 1 बटे 8, 2 से 8 कट गया है यह आजएगा 4, 4 को तिर्चा गुना करते हैं तो आजएगा 4 माइनस 4B बराबर माइनस 1 ठीक है, यह दूसरी सम्मिकरन, दोनों सम्मिकरनों को हल करते हैं, बहुत इज़ी है देखो गुनाक बराबर ही है, सम्मिकरनों को प्लस कर देते हैं, सम्मिकरन 1 प्लस सम्मिकरन 2 तो क्या होगा 4A प्लस 4B बराबर 3, 4A माइनस 4B बराबर माइनस एक ये दोनों कटके हैं तो आज़ेगा आठे बराबर दो ए बराबर दो बटे आठ ए बराबर एक बटे चार एक आमान मैं रखता हूँ सम्मिकरन एक में तो सम्मिकरन एक से चार एक बटे चार प्लस चार भी बराबर तीन तो आज़ेगा में आएगा तो आज़ेगा 4B बराबर एक उधर जाके माइनस होजेगा B क्या होजेगा 4 बटे में आज़ेगा 2 बटे 4 तो B आज़ेगा 1 बटे 2 ठीक है A और B दोनों आगे अब हम X और Y निकालेंगे अब क्या होगा A का मान रखते हैं 1 बटे 3X प्लस Y बराबर 1 बटे 4 3X प्लस Y बराबर 4 यह सम्मिकरन 3 आगे तथा 1 बटे 3X माइनस Y बराबर B 1 बटे 3X माइनस Y बराबर 1 बटे 2 व्यूतकरम ले लेते हैं तो 3X माइनस Y बराबर आगया 2 यह सम्मिकरन 4 आगे अब Y और Y दोनों के गुनाग बराबर है तो दोनों सम्मिकरनों को मैं प्लस कर देता हूँ सम्मिकरन 3 प्लस सम्मिकरन 4 तो क्या होगा 3X प्लस Y बराबर 4 3X माइनस Y बराबर 2 ये दोनों कटके तो आज़ेगा 6x बराबर 6 तो x का माना आगया 6 बटे 6 या आज़ेगा 1 इस x का माना हम रखते हैं समिकरन 1 में तो समिकरन 1 से 3 1 प्लस y बराबर 4 तो y बराबर आज़ेगा 4 माइनस 3 तो y बराबर आगया 1 clear?